दोस्तो आज हम बात करेंगे वोईस रेकोर्डिंग के बारे में दोस्तो आपने भी बहुत से आशे वीडियो देखे होंगे जिसमें वीडियो की कॉलेटी तो अच्छी होती लेकिन आदियो के लिए सुने नहीं देता है वीडियो में audio quality बहुत ही मैं तो पुने दोस्तो आप जो अभी मेरी आवाज सुन रहे हैं मैं इसी application के बारे में बताने वाला हूँ जो मैं अपने वीडियो में voice recording करने के लिए use करता हूँ दोस्तो आप ही अपने वीडियो में अच्छी voice record करना साथ हो तो ये वीडियो आपके लिए वीडियो इस्टार्ट करने से पहले दोस्तो आपने अभी तक चैनल टेक टिप से हिंदी वीद प्रेम अनकिया को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले चलि वीडियो इस्टार्ट करते हैं दोस्तो एप्लिकिशन का नाव में Rich Fork ये प्ले स्टार से आपको डाउनलोड करना है इसका लिंक में आपको वीडियो के डिप से समने दे दूँगा तोहां से आप डाउनलोड कर सकते हूं में यह पहले से डाउनलोड में इसको ओपन करता हुँ open करने के बाद में दोस्तों आपको यहां ok करना है इसका interface दोस्तों आपको इस तरीकर नजर आएगा chatting के लिए दोस्तों आपको corner में 3 line दिखरी वहां पर आपको click करना है click करने के बाद में दोस्तों first option option को मिले का setting का setting को open करने के बाद में दोस्तों आपको audio record पर click करना है यहाँ पर दोस्तों आपको सबसे hyper रखना है 48 kHz पर mono पर click करके आपको mono को studio में बदलना है इसको ok करना है second option source को open करके आपको front microphone पर select करना है अगला option है दोस्तो recording name format इसको click करे recording name format को open करके दोस्तों आप जिस नाम से आपको save परना है जिस type से save करना है उसको आप अपने मर्जी के हिसाब से select कर सकते हो अगला option है दोस्तों disable agc इसको आपको select करना है private phone form slipping को आप enable करे conversion auto को भी enable करे conversion format को open करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर mono की जग़ studio करे MP3 के जगह आप MP4 कर सकते हो और MP3 पी रख सकते हो मैं यहाँ MP4 करता हूँ यहाँ पर दोस्तों आपको high रखना है 48 और kbps को full करना है और ओके फेक क्लिक करें अगला option है दोस्तों delete converter फाइल में आपको disable रखना है auto choose वाले option को enable करते preview mode को enable करें और vibrate को आप disable कोई भी कर सकते हो यह तो थी दोस्तों man man setting जो complete हो गई है आपको वापीस पीसे जाके आपको जो corner में microphone का icon दिख रहे है आपको यह क्लिक करें यह पर first option effect का इसको open करें यह पर दोस्तों आपको तीन option मिल रहे हैं आपको तीनों को enable करना है अगर आप बार कहीं record कर रहे हैं तो आपको second option echo वाले को disable कर सकते हो recording time में दोस्तों आप no time limit पर click करना है speak silence को दोस्तों disable ही रखना है यह होगी दोस्तों management setting अभी पीसे सलते है record करने लिए दोस्तों आप red button पर click करना है जैसे click करेंगा तो आपकी जो आवाज है उसका पूरा का पूरा graph आपको नजर आएगा कि आपके आवाज कितनी तेज आ रही है कम आ रही है वो पूरा का पूरा आपको करा समझ में आएगा लेकिन दोस्तों अभी record start नहीं हुआ है इसके निशे आपको दोस्तों db नजर आ रही वहाँ पर आपको 10 और 16 के 20 में आपको इसको रखना है ताकि आपकी audio and work complete record होगी noise नहीं आएगी इसके बाद में आप यह right icon है उसको आप क्लिक करना है अब आपके recording start हो गी है record पूरा होने के बाद में दोस्तों आप अगर 20 में रोगना साय तो आप रोग सकते हो अगर आपको recording complete हो गया तो जो box वाल icon है यहाँ पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद में आपकी recording यहाँ पर आ जाएगी यहाँ पर दूसरे option तो आपको दोस्तों समझ में आ जाएगे recording का जो ना मगर आपको change करना था वो आपको यहाँ से कर सकते हो और नहीं करना है तो वो आपको क्योंकि दोस्तों आपने default वहाँ पर लेयाट और time दे र नजर आ रहा है निचे फोल्डर प्लस का निशा नजर आ यहाँ आपको क्लिक करेंगे तो आपको फोल्डर जो बनाने की audio आपकी कहां सेव हो तो आप फोल्डर का नाम देखे आपको यहाँ सेव कर सकते हो दोस्तों आपको यह application जरूर पसंद आएगी क्योंकि अभी जो आ